पसंद उसे करो जो तुम में परिवर्तन लाए वरना प्रभावित तो मदारी भी करता है फर्ग इससे नहीं पढ़ता कि आप क्या हो और कैसे दिखते हो फर्ग इससे पढ़ता है कि आप क्या कर सकते हो जब किसी दिन आपके सामने कोई समस्या ना आए तो आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि आप गलत रास्ते पर चल रहे हैं वेस्थ होना ही काफी नहीं है वेस्थ तो चीटिया भी होती है सवाल ये है कि आप किस काम में वेस्थ हैं जब तक किसी काम को किया नहीं जाता तब तक वो असंभाव लगता है एक बार हारने के बाद फिर से कोशिश करने में मत घबराना क्योंकि इस बार शुरुवात शून्य से नहीं अनुभव से होगी पहचान बनानी है तो ऐसी बनाओ कि अगर कोई आपकी बुराई करे तो सामने वाले को विश्वास ना हो कोई कुछ भी बोले अपने आपको शान्त रखो क्योंकि धूप कितनी भी तेज हो समंदर को सुखा नहीं सकती जीवन में आपको कोई रोकने टोकने वाला है उसका एहसान मानिये क्योंकि जिन बागों में माली नहीं होते वो बाग जल्दी उजड़ जाते हैं जिस मेहनत से आज आप भाग रहे हो वही कल आपको सफलता दिलाएगी छोग दो खुद को इस आग में यही कल आपको हीरा बनाएगी वक्त हालात को बदलता है और हालात इंसान को दुन्या आपकी सला से नहीं बदलेगी दुन्या आपके उधारन से बदलेगी सफलता के रास्ते पर चलते समय हाथ थामने वाले कम और टांगे खेंचने वाले ज्यादा मिलेंगे एक समय में एक काम करू और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दू और बाकी सब कुछ भूल जाओ दुनिया जब आपको पागल कहने लगे तो समझ जाना कि आप सही रास्ते पर चल रहे हो खुद के उपर इतना काम करू कि लोगों को अपनी आउकात अपने आप नजर आने लगे मन्जिलें ख्वाप बनकर रह जाएं विस्तर से इतना भी प्यार मत करू अपने रहस से किसी को मत पताओ ये आदत आपको खत्म कर देगी अगर महनत आदत बन जाए तो काम्या भी मुकदर बन जाती है जरूरत से ज़्यादा आराम और आउकात से ज़्यादा प्यार इंसान को अपाहीज बना देता है आपको वह नहीं मिलता जो आप चाहते हैं वही मिलेगा जिसके आप योग्य हैं यही विधान है इसलिए खुद को योग्य बनाईए अपने हालातों की वजए से अपने सपनों को नहीं बदलना चाहिए बलकि अपने सपनों के हिसाब से अपने हालातों को बदलना चाहिए दिल तूटना भी अच्छा है क्योंकि दिल तूटने के बाद लोग बड़े-बड़े काम करते हैं दिल बड़ा रखोगे तो पहचान अपने आप बढ़ जाएगी जिसके पास उम्मीद है वो लाक हार के बाद भी नहीं हारता मैदान में अकेले डटे रहने का सहस रखो फिर चाहे पूरी दुनिया आपके खिलाप हो जाए उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष की प्राप्ती न हो जाए आज वही कल है जिस कल की चिन्ता तुमने कल की थी ख्वाब जिनके उचे और मस्त होते हैं इम्तिहान भी उनके जवरदस्त होते हैं दौलक तो विरासत में मिल सकती है लेकिन पहचान अपने दम पर बनानी पड़ती है चिंतन करो चिंता नहीं नए विचारों को जल्म दो मुश्कले कुछ दिन रहेंगी पर सफलता पूरी जिन्दगी रहेंगी संगर्ष करना मेरे लिए समस्या नहीं, मेरा शौक है चीत हासिल करना मेरी जरूरत नहीं, मेरा जुनून है जरूरी नहीं, शुरुवात सबकी अच्छी ही हो, कुछ लोग हार कर भी बाजी जीत जाते हैं राजनीती एक खेल है, चालाक लोग खेलते हैं, मूर्ख लोग दिन भर चर्चा करते हैं अगर जिन्दगी में कुछ बनना ही है, तो किसी का रोल मॉडल बनू, ना कि कोई आपका रोल मॉडल हो जीवन में ज़्यादा रिष्टे होना जरूरी नहीं, मगर जो रिष्टे हैं, उनमें जीवन होना जरूरी है जहां डर खत्म होता है, वहीं से जीवन शुरू होता है बड़ा नोकर बनने से अच्छा है, छोटे मालिक बन जाओ, खुश रहोगे इनसान खुद की नजर में सही होना चाहिए, दुनिया तो भगवान से भी दुखी है जो चीज आपको चैलेंज करती है, वही चीज आपको चेंज करती है भूका पेट, खाली जीव और जुटा प्रेम इनसान को जीवन में बहुत कुछ सिखा देता है तुमारे लक्ष के अलावा जिस पर भी तुमारा ध्यान है, वही तुमारा परमशत्रु है दुनिया में सबसे शक्तिशाली मनुष्य की वानी है, जो हतियार उठाए बिना ही क्रांती करवा सकती है और परिश्रम किये बिना शांती दुनिया में सबसे मुश्किल काम अपनों में अपनों को ढूंडना है मुझे गर्व है कि मैं उस देश से हूँ जिसने दुनिया को सई शुनता का पाठ पड़ाया है हम सभी धर्मों को सत्य के रूप में सुविकार करते हैं जो अपने लिए नियम नहीं बनाते उन्हें दूसरों के नियमों पर चलना पड़ता है अनुभाव ही आपका सर्वत्तम शिक्षक है जब तक जीवन है सीखते रहो जिंदा हो तो जिंदा नजर आना जरूरी है वसुलों पर आच चाए तो टकराना भी जरूरी है भै और अपून वासना ही समस्त दुखों का मूल है अगर इनसान में कुछ करने की इच्छा हो तो दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है विचार ही इनसान को महान बनाते हैं और विचार ही नीचे गिराते हैं नाम और पहचान भले ही छोटी हो मगर अपनी होनी चाहिए बुरी बात ये है कि समय कम है मगर अच्छी बात ये है कि अभी भी समय है जूट बोलना शुरू में आसान हो सकता है पर बाद में सिर्फ परिशानी देता है और सच शुरू में बोलना कठिन होता है पर बाद में सिर्फ आराम देता है बड़ा सोचो दूसरों से पहले सोचो और जल्दी सोचो क्योंकि विचारों पर किसी एक का अधिकार नहीं है दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा महतपूर्ण है तो वह है खुद की जिंदगी जिस काम के लिए जिस समय प्रतिग्या करो ठीक उसी समय पर उसे करना चाहिए नहीं तो लोगों का विश्वास उड़ जाता है स्वेम पर जीत प्राप्त कर लो सारा संसार आपका हो जाएगा मतलबी लोग आपके साथ नहीं बलकि आपकी हैसियत के साथ होते हैं सफलता किस्मत से नहीं मेहनत से मिलती है सबसे बड़ा धर्म है अपने स्वभाव के प्रती सच्चे होना स्वेम पर विश्वास करो करना हो वरना दुनिया में सब कुछ पाने के लिए प्रेम ही काफी है जीवन में पच्तावा करना छोड़ो कुछ इतना बड़ा करो कि तुम्हें छोड़ने वाले पच्ताएं जरूरत से ज्यादा वक्त और इज़्जब देने से लोग आपको गिरा हुआ समझने लगते हैं तो हर दिन अपनी कम्यों को दूर करने का प्रयास करें कीमत दोनों की चुकानी पड़ती है बोलने की भी और चुप रहने की भी पैसा हैसियत बदल सकता है औकात नहीं अंदाजा ताकत का लगाया जा सकता है किसी के होसले का नहीं ग्यान धन से उत्तम है क्योंकि धन की तुम्हें रक्षा करनी पड़ती है मगर ग्यान तुम्हारी रक्षा करता है आप जितना सोचते हैं आप उससे कहीं ज़्यादा काबिल है पर सोचने की हिम्मत तो करो आपका बीता हुआ कल जितना भी बुरा हूँ आप फिर से शुरुवात कर सकते हैं आपका दिमाग ही आपकी सबसे बड़ी समस्या है ये उन वज़ाओं को पकड़ कर लाता है जो बेवज़ा है वहाँ तुफान भी हार जाते हैं जहां कश्टियां जित पर होती हैं अगर जिन्दगी में सफल होना है तो पैसो को हमेशा जेब में रखना दिमाग में नहीं लोग आपको नहीं आपके समय को अहमियत देते हैं अपनी कीमत उतनी रखिये जितनी अदा हो सके अगर अनमोल हो गए तो अकेले रह जाओगे परमात्मा किसी का भागे नहीं लिखता जीवन के हर कदम पर हमारी सोच हमारा वैवार और हमारे कर्म ही हमारा भागे लिखते हैं उपवास करो मगर खाने का नहीं गंदी सोच गंदी नियत गंदे विचारों का भरोसा बड़ी पूझी है, यूही नहीं बाटी जाती, खुद पर भरोसा रखो तो ताकत और दूसरों पर रखो तो कमजोरी बन जाता है सुईकार करने की हिम्मत और सुधार करने की नियत हो तो इनसान बहुत कुछ सीख सकता है कश्टियां बदलने की जरूरत नहीं दिशा को बदलो तो किनारे खुद बखुद बदल जाते हैं जब भी तुम्हारा होंसला आस्मान पर जाएगा याद रखना कोई ना कोई पंक काटने जरूर आएगा टेंशन कभी भी हमेशा स्थाई नहीं होती लेकिन कुछ लोग इसे जीवन से बड़ा बना देते हैं जीवन का सबसे बड़ा उपहार दोस्ती है आप अपने सपने आउकात से बड़े रखो कल तुम्हारी आउकात सपनों से बड़ी होगी जो सर्फिरे होते हैं वही इतियास लिखते हैं समझदार लोग तो सिर्फ उनके बारे में पढ़ते हैं दुनिया में सबसे बड़ा गुरू समय होता है जो सब कुछ सिखा देता है बाद में पस्तावा करने से बहतर है एक बार जी जान लगा कर कोशिश कर ली जाए दुख्स जीवन में इसलिए आते हैं ताकि हम सुख का महत्व जान सके माना की उपर चड़ना कठिन होता है लेकिन उपर से देखने पर नजारा भी अलग होता है जीत कर दिखाओ उन लोगों को जो तुम्हारी हार का इंतजार कर रहे हैं बहतरीन और अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों के साथ लड़ना पड़ता है मेहनत के आगे किस्मत की इतनी आउकात नहीं कि वो आपके सपने पूरे ना होने दे जिन्दगी में कड़बे फैसले ही सफलता दिलाते हैं सोच का ही फर्क है वरना समस्या हमें कमजोर नहीं बलकि मजबूत बनाती हैं कोई आपके हाथ से चीन सकता है लेकिन आपके नसीब से नहीं जीतने से पहले जीत और हारने से पहले हार कभी नहीं माननी चाहिए फैसला लेना काबिलियत नहीं मगर फैसला लेकर सही साबित करना काबिलियत होती है जो भिखरता है वो एक दिन जरूर निकरता है कितना भी पकड़ लो ये वक्त फिसलता जरूर है ये समय है बदलता जरूर है जो मज़ा खुद की पहचान बनाने में है वो दूसरों की परचाई बनने में कहा हार के डर से कोशिश छोड़ देने से अच्छा है जीत की कोशिश करते हुए मर जाना एक दिन अपने आप पर गर्व करना है तो आज बैठे बैठे अपना समय वैतित मत करू अगर आप ठक गए हैं तो आराम करना सीखें मेनद छोड़ कर भागना नहीं असल में वही जीवन की चाल समझता है जो सफर में थूल को गुलाल समझता है नादान से भी दोस्ती कीजिए क्योंकि मुसीबत के समय समझदार व्यक्ति काम नहीं आता सच्चा प्यार किताबों से कीजिए आपकी जीत निश्चित होगी यहीं वो सीड़ी है जो आपको सफलता की मंजल तक लेकर जाएगी सही समय कभी नहीं आता समय को सही बनाना पड़ता है कठोर परिशरम से बुद्धिमान व्यक्ति दूसरों की गलतियों से सीखता है किस्मत भी बात्सा उसी को बनाती है जो खुद कुछ करने का हुनर रखता है हर व्यक्ति की अपनी कमजोरी और ताकत होती है मचली जंगल में दौड नहीं सकती और शेर पानी का राजा नहीं बन सकता इतना भी कमजोर मत बनो कि कोई आपको तोड सके बलकि इतने मजबूत बनो कि आपको तोड़ने वाला खुद ही तूड जाए काटों पर चलने वाला व्यक्ति जल्दी मन्जिल तक पहुंच जाता है क्योंकि काटे पैरों की रफतार बढ़ा देते हैं जल्दी ही गुस्सा करना आपको जल्दी ही मूर्ख साबित कर देता है अपनी जिंदगी की लड़ाई खुद लड़नी होती है लोग सिर्फ ग्यान देने आते हैं साथ निभाने नहीं मेहनत करो तो रुकना नहीं हाला चाहे जैसे भी हो किसी के आगे जुकना नहीं जो लोग गिरने से डरते हैं वो कभी चलना नहीं सीख सकते। अपने तरीके से जिंदगी जीने के लिए जुनून होना चाहिए परिस्तितियां तो हमेशा ही विपरीत होती हैं। संसकारों से बड़ी कोई वसियत नहीं होती और इमानदारी से बड़ी कोई विरासत नहीं होती महान उपलब्दियां आसानी से नहीं मिलती आसानी से मिली तो वे महान नहीं होती जिन्दिगी में सब के साथ समझोता कर लेना लेकिन अपने सपनों के साथ कभी समझोता मत करना जीवन में वही व्यक्ति SFL होते हैं जो सोचते हैं मगर करते नहीं जो बुरा लगे उसे त्याग दो फिर चाहे वो विचार हो, कर्म हो या मनुश्य एक सच्चा दोस्त वो होता है जो तब चलका आपके पास आए जब सारी दुनिया आपको अकेला छोड़कर चली जाए सारी दुनिया कहती है कि हार मानलो मगर दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश करके देख लो जिसके पास इरादे होते हैं उसके पास बहाने नहीं होते जहां भी लगे कि आपकी जरूरत नहीं है वहां खामोशी से खुद को अलग कर लेना चाहिए लाखों मील का सफर भी एक कदम से ही शुरू होता है बस शुरुवात होनी चाहिए किसी का अपमान करने से पहले सोच लो कि आप अपना सम्मान खोने जा रहे हैं सपने देखना कभी ना छोड़ें जिस दिन आपने सपने देखना छोड़ दिया समझ लो उस दिन आप हार गए किसी के भरोसे मत रहो अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है तो जिन्दगी में बड़ी जीत हासिल करनी है तो छोटी हार से कभी मत डरना शत्रंज हो या जिन्दगी जीतने के लिए धैर या रखना पड़ता है भरोसा हर इंसान का जीतते रहो क्योंकि हर इंसान कभी न कभी आपके काम आएगा सही प्रशंचा व्यक्ति का होंसला बढ़ाती है अधिक प्रशंचा व्यक्ति को लापरवा बनाती है इतने काम्याब तो जरूर बनू कि जो आज मजाक उड़ा रहे हैं वो कल शर्मिंदा हो जाएं किसी को हरा देना बहत आसान है लेकिन किसी को जीतना बहत मुश्किल जिनहें ये दुनिया कुछ करने लायक नहीं समझती अकसर वही लोग दुनिया का इतिहास बदलते हैं हमेशा दूसरों का साथ दें पता नहीं ये पुर्ण्य जिंदिगी में कब आपका साथ दे जाए पलट कर जवाब देना बेशक गलग बात है लेकिन यदि सुनते रहोगे तो लोग बोलने की हदे भूल जाते हैं लिखने वाले अपनी तकदीर तूटी हुई कलम से भी लिख देते हैं सफलता के फैसले विरासत से तै नहीं होंगे ये तो उडान तै करेगी आस्मान किसका है जोखिम लिये बिना तरक्की संभव नहीं है काम्याब होने के लिए आपकी बेहनत पर विश्वास करना जरूरी है किसमत तो जुए में आजमाई जाती है रास्ते तो हर तरफ होते हैं निर्भर आप पर करता है पार करना है या इंतजार करना है जिंदगी में कभी निराश मत होना क्या पता कल वो दिन हो जिसका तुम्हें सालों से इंतजार था कदम, कसम और कलम हमेशा सोच समझ कर ही उठाने चाहिए सस्ते लोग महंगे सबक सिखाते हैं समय आने पर अपनी आउकात दिखा जाते हैं जो तूटका भी मुस्कुरा दे उसे कोई नहीं हरा सकता हमेशा डटते रहने से अच्छा है एक बार डटकर डर का सामना किया जाए बीते हुए को तो नहीं बदला जा सकता लेकिन भविश्य अभी भी आपके साथ में है अच्छे लोगों की भगवान बहुत परिक्षा लेता है लेकिन साथ नहीं छोड़ता और बुरे लोगों को भगवान बहुत कुछ देता है लेकिन साथ नहीं देता अच्छे लेकिन साथ नहीं देता है